तो पिछले काफ़ी टाइम से मेरी एक कोशिश थी कि एटलीस्ट मेरे रूम में जितने भी डिवाइसेस हों, जितने भी अप्लाइंसेज हों, सब स्मार्ट हो जाएं। तो इसीलिए मैंने बाकी सब चीज़ें तो यहाँ पे स्मार्ट कर दी, स्मार्ट बल्ब लगा दिया, स्मार्ट ट्यूबलाइट लगा दी, स्मार्ट एसी लगा दिया, स्मार्ट प्लग लगा दिया, smart speaker, Google Home, Alexa वगैरह सब कुछ लगा दिए। पर एक चीज़ थी जो अभी तक स्मार्ट नहीं हो पाई थी और वो था मेरा फ़ैन। अब इसके मेरे पास दो ऑप्शन थे, या तो मैं मार्केट से जाके एक smart fan परचेज करके ले आऊँ जो कि अराउंड सात आठ हज़ार से स्टार्ट होता है, या फिर सेकेंड ऑप्शन जिसको मैंने यूज़ किया और वो है ये। ये एक ऐसा डिवाइस है जिसकी हेल्प से आप अपने एग्जिस्टिंग फ़ैन को स्मार्ट बना सकते हो और वो भी सिर्फ बारह सौ रुपये में। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ क्या है पूरा प्रोसीजर, उसको Google Assistant Alexa से कैसे कंट्रोल कर सकते हो आप, हर तरह की क्या कॉम्प्लिकेशंस आती हैं, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके कनेक्शंस भी करके आपको दिखाऊंगा। तो इस वीडियो को देखना पूरा ताकि आपको पता लग जाए कि कैसे आप अपने फैन को स्मार्ट बना सकते हो। चलो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पर उससे पहले अगर आप पहली बार आए हो चैनल पर तो SUBSCRIBE कर लो ना यार, ऐसे वीडियोस तो मैं यहाँ पर लाते ही रहता हूँ। तो चलो जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो ये halonix की smart fan kit मैंने अमेज़न से ऑर्डर की थी अराउंड बारह तेरह सौ रुपये की। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ये पैकेज अराउंड चार पाँच दिन में मेरे घर पे आ गया था। अब ये बॉक्स की कंडीशन काफ़ी बुरी लग रही है, सील्ड भी नहीं है, पर अगर प्रोडक्ट अच्छे से काम करता है तो हमें बॉक्स से कोई मतलब नहीं। फिर यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ कि फ़ैन में क्या क्या फीचर्स हैं। इसमें आप ऑन ऑफ कर सकते हो, टाइमर लगा सकते हो, स्पीड को कंट्रोल कर सकते हो। इसमें चार तरह के मोड्स हैं और सबसे सही मोड मुझे लगा स्लीप मोड, जिसमें फ़ैन अपने आप स्लो हो जाएगा जैसे ही टेम्परेचर कम होता है। फिर इसके अंदर Google Assistant और Alexa दोनों का सपोर्ट है, तो आप किसी से भी इसे वॉइस कंट्रोल कर सकते हो। फिर बॉक्स को खोलते ही हमें सबसे पहले इसका रिमोट मिलता है, फिर मिलता है डिवाइस, फिर इसका वारंटी कार्ड आता है और नीचे मिल जाते हैं यूजर मैनुअल्स। वारंटी इसमें एक साल की मिलती है और यूजर मैनुअल में आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बता रखा है, पर आपको ये वीडियो देखने के बाद पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर आ जाते हैं डिवाइस के ऊपर। तो ये देखने में कॉम्प्लिकेटेड सा लग सकता है, पर एक्चुअल में बिल्कुल सिंपल है। इसमें दो वायर्स जाती हैं फ़ैन में और दो जाती हैं सप्लाई में। बाकी ये जो दो तीन वायर्स आपको दिख रही हैं ये सब सेंसर्स हैं, तो इनका हमने कुछ नहीं करना। फिर ये जो गोल सी चीज़ आपको दिख रही है ये फ़ैन की रॉड पे लग जाएगी, जो अभी मैं आपको लगा के दिखाऊंगा। बट उससे पहले रिमोट देख लेते हैं। आपको बॉक्स में कोई बैटरीज नहीं मिलती एंड इसके ऊपर ऑन ऑफ का बटन है, स्पीड कंट्रोल करने के बटन हैं, सभी मोड्स के बटन आपको इस पे मिल जाते हैं। साथ में आप टाइमर भी सेट कर सकते हो, एक घंटे का, दो घंटे का, चार घंटे का या फिर छः घंटे का टाइमर भी लगा सकते हो। तो ये सब तो हमने देख लिया। अब बारी है इसको इंस्टॉल करने की। अब मैं यहाँ पर सारा काम खुद करने वाला हूँ, मैंने कोई भी इलेक्ट्रिशियन नहीं बुलाया, ताकि आपको अच्छे से दिखाकर समझा सकूँ कि कौन सी वायर कहाँ पे कनेक्ट करनी है। तो आप देख सकते हो कि मेरा फ़ैन ऊपर से कितना गंदा है, पर ये जो रेड और ब्लैक वायर है ये सप्लाई से आ रही है और मेरे फ़ैन में जा रही है। तो हमने बस अपने डिवाइस की रेड और ब्लैक वायर को इस रेड और ब्लैक वायर से कनेक्ट कर देना है एंड फिर जो डिवाइस के अंदर पिंक एंड वाइट वायर है उसको फ़ैन से कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ पे हम जो सप्लाई है उसको निकाल देते हैं पहले, जो ब्लैक और रेड वायर आ रही है फ़ैन के अंदर, और फिर उस जगह पर कनेक्ट कर देंगे अपनी पिंक और वाइट वायर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो सप्लाई से मेरे फ़ैन में वायर आ रही थी ब्लैक और रेड, उनको मैंने निकाल दिया है और अपनी पिंक और वाइट वायर डिवाइस की कनेक्ट कर दी है। अब बारी है ये डिवाइस की ब्लैक और रेड वायर को सप्लाई से जोड़ने की, तो वो भी मैं फटाफट कर देता हूँ। तो चलो मैंने ये भी कर दिया है, ब्लैक को ब्लैक से जोड़ दिया, रेड को रेड से जोड़ दिया और पिंक और वाइट डाल दी फैन में। तो कनेक्शंस का काम खत्म हो गया है। अब इस डिवाइस को रॉड पर लगा देते हैं। बस रॉड पर इसको थोड़ा सा प्रेस करना है और वायर्स वगैरह को अंदर डाल के इस कप को नीचे कर देना है।
अब यहाँ पर मेरे से क्या गलती हो गई कि ये जो डिवाइस है इसे नीचे वाले कप में नहीं ऊपर वाले कप में लगाना था, क्योंकि यहाँ पे कैपेसिटर और ये डिवाइस दोनों लगने के बाद इतनी जगह नहीं बचती कि ये कप नीचे हो सके। बट अगर ऊपर वाला कप देखते हैं तो इसके अंदर काफ़ी सारी जगह है और ये ईजिली फिट हो जाएगा। पर यहाँ पर अब मैं दोबारा इसको चेंज नहीं कर रहा, ये सब मैं इलेक्ट्रिशियन से ही करवाऊंगा। बट आप इस बात का ध्यान रख लेना कि इसे ऊपर वाले कप में इंस्टॉल करो। वायरिंग वगैरह बिल्कुल सेम है, कनेक्शन सेम है, बस आपने इसकी जगह बदलनी है। अब हमारा मोस्टली काम हो गया, अब इसे एक बार रिमोट से टेस्ट कर लेते हैं। तो बस अपने फ़ैन के रेगुलेटर को फुल स्पीड पे कर दो और स्विच ऑन कर दो। तो चलो अब मैं करता हूँ फ़ैन को ऑन, एंड ये ऑन तो हो गया बहुत ईजिली। एंड सभी स्पीड्स भी अच्छे से काम कर रही हैं, ना ही कोई नॉइज़ है फ़ैन की। तो हमारा रिमोट परफेक्टली वर्क कर रहा है। अब आते हैं लास्ट स्टेप पर कि इसको Google Assistant और Alexa से कनेक्ट करना है। तो आपको अपने प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर में जाके हेलो iot fan नाम की ऐप डाउनलोड कर लेनी है। बस फिर इसे ओपन करके आपको अपने ईमेल एड्रेस या फिर फ़ोन नंबर से साइन अप कर लेना है। फिर अपना नाम डाल दो, पासवर्ड सेट कर दो और आपके फ़ोन या फिर मेल पे जो ओटीपी आएगा उसको एंटर कर दो और साइन अप पे क्लिक कर दो। फिर आपको ऐड योर फर्स्ट डिवाइस पे टैप करना है, हेलो iot fan पे टैप करो और यूज़ वाईफाई को सिलेक्ट कर लो। बस फिर आपका फ़ोन इस फ़ैन के वाईफाई नेटवर्क को सर्च करेगा और इस फ़ैन पे टैप करके आपको इसे कनेक्ट कर लेना है। बस फिर जैसे ही आप कनेक्ट पे टैप करोगे तो इसके बाद आपने अपना एक रूम सिलेक्ट कर लेना है, अपने डिवाइस का नाम रख के सबमिट पे टैप करना है और फिर अपने वाईफाई का पासवर्ड डाल देना है। बस फिर ये सब करने के बाद आपका डिवाइस आपके वाईफाई से कनेक्ट हो जाएगा एंड आपको इस ऐप में सारे रिमोट वाले कंट्रोल्स मिल जाएंगे। फिर इस ऐप से आप अपने फ़ैन को ऑन ऑफ कर सकते हो, स्पीड चेंज कर सकते हो, मोड चेंज कर सकते हो और ये आपको रूम में टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी भी दिखा देगा। मतलब इस पूरे फ़ैन का कंट्रोल आपकी ऐप में है। पर अगर आपके पास गूगल होम या फिर अमेजॉन एको है तो ये भी देख लेते हैं कि उनसे कैसे कंट्रोल कर सकोगे आप इस फ़ैन को। तो सबसे पहले Alexa ऐप खोलनी है और उसकी स्किल्स में जाके सर्च कर लेना है हेलो फैन ऐप को। बस फिर आपने इनेबल पे टैप करके जो पहले ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर डाला था वही यहाँ पे दोबारा डालना है। फिर जो नया ओटीपी रिसीव होगा उसे यहाँ पे एंटर कर देना है। बस फिर ये करते ही आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा और आपका फ़ैन आपके Alexa के साथ जुड़ जाएगा। तो इसे टेस्ट करते हैं, बाद में पहले गूगल होम के साथ भी कनेक्ट कर लेते हैं। तो बस यहाँ पर भी सेम ही है, आपने सेटअप और डिवाइस पे जाना है और यहाँ पे वर्क्स विद गूगल पे टैप कर लेना है एंड यहाँ भी वैसे ही हेलो फैन सर्च करना है, अपनी वही वाली आईडी या नंबर डालना है और ओटीपी एंटर करके लॉगिन कर लेना है। बस फिर ये करते ही आप बैक आओगे तो आपको अपने गूगल होम ऐप में आपका फ़ैन दिख जाएगा। तो यहाँ पर हमारा सारा काम कंप्लीट हो गया है और अब बारी है इसकी फाइनल टेस्टिंग करने की। Hey Google, turn on fan.
Got it. Turning the fan on.
Alexa, set fan speed to 5. तो भाई मैंने तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी आपको समझाने की कि किस तरह से इसको इंस्टॉल करना है और किस तरह से Google Assistant, Alexa वगैरह करना है। अगर आपको समझ आया और हेल्पफुल लगा तो लाइक कर देना वीडियो को, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, ऐसे वीडियोस तो मैं लाते ही रहता हूँ यहाँ पर। और अगर आपको इसको परचेज करना है तो लिंक मैंने नीचे अमेजोन को दिया हुआ है। मैंने इसे बारह तेरह सौ रुपये में लिया था, आपको इस टाइम कितने का मिला है जाके लिंक चेक कर लो। और मिलते हैं अगले वीडियो में।